हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका learn hub यूट्यूब चैनल में। अगर आप स्टूडेंट हैं और पढ़ाई करते हैं तो अभी इस चैनल को सब्सक्राइब करें। नाम है रोहित गुप्ता और cutting process and machining tools के पार्ट टू कोर्स में आज है लेक्चर नंबर नाइन। तो अभी हम लोग पढ़ रहे हैं tool material के बारे में। tool material पढ़ना क्यों ज़रूरी है? क्योंकि टूल लाइफ उससे इफ़ेक्ट होती है और दूसरी चीज़ उससे economics of machining में मतलब टूल का जो कॉस्ट है वो भी इफ़ेक्ट होता है। तो पिछले लेक्चर में मैंने आपको पढ़ाया था कार्बन स्टील टूल के बारे में। तो कार्बन स्टील टूल के बारे में बताया था और बताया था ये कहाँ कहाँ यूज़, कैसे यूज करते हैं। तो आज हम लोग देखेंगे HSS टूल और cast alloy tool के बारे में। HSS टूल का मतलब होता है high speed stainless steel tool और cast alloy tool का मतलब जो स्टील के डिफरेंट वेरिएंट होते हैं, अगर उसमें कार्बन चार परसेंट तक हो, दो से ज़्यादा परसेंट का अगर कार्बन होगा तो वो कास्ट आयरन बन जाता था, तो उसी cast alloy tool उससे ही बनाया जाता है। तो हम लोग आज HSS और cast alloy tool के बारे में पढ़ेंगे। तो H S S, H S S का फुल फॉर्म ही है high speed steel, high speed steel tool, ठीक है। तो बेसिकली इसीलिए ये यूज़ किए जाते हैं हाई स्पीड के लिए, जैसे नाम से ही समझ में आ रहा है। तो हाई स्पीड machining जैसे कि 30 से 50 मीटर पर मिनट, इस स्पीड से अगर हमें कटिंग करनी है तो हम लोग HSS टूल का यूज़ करेंगे। तो हाई स्पीड के लिए इसमें क्या-क्या मिक्स किया जाता है ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। तो बेसिकली इसमें टंगस्टन, मॉलिब्डेनम, क्रोमियम, वेनेडियम और कोबाल्ट, ये सभी इसमें यूज किए जाते हैं। और ये HSS टूल बनाया जाता है किससे? फॉर्जिंग मेथड से बनाया जाता है। तो इसमें क्या-क्या आपको याद करना है? सबसे पहले HSS high speed steel tool होता है जिसमें हाई स्पीड के लिए यूज़ किया जाता है, जैसे कि 30 से 50 मीटर पर मिनट के लिए। और इसमें आपको कंटेन होता है टंगस्टन, मॉलिब्डेनम, क्रोमियम, वेनेडियम और कोबाल्ट। और ये बनाया जाता है किससे? फॉर्जिंग मेथड से, ठीक है। तो HSS टूल बेसिकली दो भागों में डिवाइड किए जाते हैं, पहला टंगस्टन सीरीज, दूसरा मॉलिब्डेनम सीरीज। क्यों? मतलब देखो, देखो दिखाता हूँ मैं यहाँ आपको, मैंने आपको बताया ना, इसमें मेन जो एलिमेंट होते हैं वो टंगस्टन और मॉलिब्डेनम। तो दो प्रकार से, एक जब टंगस्टन सीरीज होती है उसको हम लोग बोलते हैं टी सीरीज़ और मॉलिब्डेनम सीरीज़ को बोलते हैं एम सीरीज़। तो जो टंगस्टन सीरीज़ बनती है उसको हम लोग फोर्टीन एटीन फोर वन भी कहते हैं। क्यों? क्योंकि इसमें देखिए फोर एटीन वेट परसेंट तक टंगस्टन होता है और फोर परसेंट क्रोमियम और वन परसेंट वेनेडियम। अगर कोई भी एच एस एस टूल इस एलिमेंटों से बना हुआ है तो हम उसको H S S tool T series का एच एस एस टूल मतलब टंगस्टन सीरीज़ का एच एस एस टूल बोलेंगे। दूसरा है मॉलिब्डेनम सीरीज़। मॉलिब्डेनम सीरीज़ मतलब एम सीरीज़। अब जब टंगस्टन सीरीज़ क्यों उसको बोले, क्योंकि इसमें टंगस्टन सबसे ज़्यादा था जो कि था एटीन परसेंट। मॉलिब्डेनम में एम सीरीज़ क्यों बोला, क्योंकि इसमें मॉलिब्डेनम सबसे ज़्यादा मॉलिब्डेनम होगा, तो दस परसेंट इसमें मॉलिब्डेनम होता है और टंगस्टन तो होता ही है, बकाया क्रोमियम और वेनेडियम भी होता है। मतलब टंगस्टन के अलावा दस परसेंट और मॉलिब्डेनम हम अगर डाल दें तो वो एम सीरीज़ का एच एस एस बन जाता है। और ये tool basically high abrasive resistance के लिए यूज किया जाता है। कौन सा? एम सीरीज़ का, क्योंकि यहाँ देखिए क्या लिखा हुआ है, it is mostly preferred tool with respect to T series. मतलब एम सीरीज़ का यूज हम लोग टी सीरीज़ की जगह कब करते हैं, जब हमें हाई एब्रेसिव रेसिस्टेंस चाहिए। तो इसका मतलब ये हुआ कि मॉलिब्डेनम जो है वो इस टूल को हाई एब्रेसिव रेसिस्टेंस प्रोवाइड कराता है। नेक्स्ट है कास्ट एलॉय। तो कास्ट एलॉय में आपको ज़्यादा कुछ याद नहीं करना है, इसमें बस इतना ही याद रखिए कि ये नॉन फेरस एलॉय होता है और 40 टू 45 परसेंट एफ ही होता है इसमें नॉन फेरस, 30 टू 35 परसेंट क्रोमियम और 10 से 20 परसेंट टंगस्टन, और ये कास्टिंग के द्वारा बनाया जाता है। इतना काफ़ी है देखिए, ठीक है। तो आई होप आप लोगों को ये समझ में आ गया होगा जो मैंने आज आपको दो चीज़ें बताएं, एच एस एस टूल और कास्ट एलॉय टूल। तो इसमें मेन इतना याद रखना है आपको, हाई स्पीड स्टील टूल में दो सीरीज़ होती हैं, एम सीरीज़ और टी सीरीज़, और कास्ट आयरन में कास्ट आयरन से बनाया जाता है, उसका कंपोजिशन क्या होता है वो आपको याद रख देना है, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में अगले कुछ टूल्स के साथ। तो थैंक यू.